हेलो फ्रेंड, अगर आपके पास एंड्रॉयड वर्जन 11, 12, 13, 14 कोई भी रहता है, अगर आप एफ आर पी लॉक लगा के भूल जाते हैं ना, सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन है, आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर इस तरह से आपको आंसर वन आंसर टू में इस कोड को अप्लाई करना है। उसके बाद यहाँ पर एक दो तीन चार ऑप्शन मिलेगा, चारों ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर येस करना है और आपका सैमसंग का एफ आर पी अनलॉक हो जाएगा। सबसे पहले बात करेंगे, अगर आपके पास सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन है, अगर आप एफ आर पी लॉक लगा के भूल जाते ना, तो आपका अगर यूट्यूब में वीडियो देख रहे हैं, लेकिन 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 आपका एफ आर पी बाईपास नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। एक चीज़ यहाँ पर बहुत सारा कमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा था, बार बार कमेंट में हम लोग को देखने को मिल रहा था, सर हम लोग के पास सैमसंग का स्मार्टफोन है, हम लोग यूट्यूब में बहुत सारा वीडियो देख रहे हैं, लेकिन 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 यहाँ पर हम लोग का एफ आर पी बाईपास नहीं हो रहा, तो आप एक वो वीडियो बनाइए। पहली बात तो यहाँ पर आपको सिंपल तरीके से आपका स्मार्टफोन को फ्री में घर बैठे बिना कंप्यूटर का, बिना टूल का, विदाउट टेलबुक आपका स्मार्टफोन का एफ आर पी को अनलॉक करके लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर वाईफाई को कनेक्ट करना है, वाईफाई को आप कनेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको बताएंगे सिंपल सा आपको तरीका करना है। आपको यहाँ पर दो कोड बताएंगे, दोनों कोड को अप्लाई करना है। उसके बाद आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। लाइव प्रूफ करके दिखा रहे हैं, वीडियो को कहीं भी आपको स्किप करके नहीं देखना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इमरजेंसी कॉल, सॉरी दोस्तों, यहाँ पर आपको होम स्क्रीन में आ जाना है। अब यहाँ पर देखिए एक चीज़ बहुत सारा कमेंट आ रहा था टेलबुक, तो यहाँ पर चलिए हम लोग टेलबुक ऑप्शन यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है। चलिए यहाँ पर आपको कंफर्म कराते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले आपको टेलबुक ऑप्शन को ऑन कर लेना है। अब यहाँ पर जैसे आप यहाँ पर ऑन करते हैं, उसके बाद यहाँ पर आप जैसे उल्टा एल बनाते हैं ना, यहाँ पर देखिए यहाँ पर टेलबुक ऑप्शन ऑन हो गया। उल्टा एल बनाने के बाद यहाँ पर हम लोग का गूगल असिस्टेंट वर्क नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर हम लोग का टेलबुक ऑप्शन बिल्कुल ही वर्क नहीं कर रहा है। चलिए आपको कंफर्म करा दिए। अब यहाँ पर करना क्या है, बहुत ही आसान तरीका आपको बताएंगे, जैसे कि आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। वीडियो को पूरा वॉच करना है, फुल देखना है, आपको कहीं भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले इमरजेंसी कॉल में ऑप्शन मिलेगा, इमरजेंसी कॉल में सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस तरह से आपका इमरजेंसी कॉल ओपन हो जाएगा। दो कोड बताएंगे, पहला कोड रहेगा इमरजेंसी कॉल में आपको टाइप करना है, दूसरा कोड आपको एक सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको दूसरा कोड को अप्लाई करना है, ठीक है। चलिए आपको बताते हैं कैसे करना है। तो पहला कोड स्टार हाच आठ सौ बारह हाच करना है, ये एफ आर पी कोड है, ठीक है। ध्यान देना है, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है, ठीक है ना। इमरजेंसी कॉल में आना है, इस कोड को आपको सिंपल सा टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर वन टाइम कॉलिंग करना है, ठीक है। चलिए वन टाइम कॉलिंग की है, कुछ इस तरह से एक ऑप्शन देखने को मिल गया। अब यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, बैक आना है। बैक आ चुके हैं, बैक आने के बाद अब यहाँ पर दूसरा कोड को अप्लाई करना है, ठीक है ना। कैसे करेंगे वो भी आपको यहाँ पर बता रहे हैं, ठीक है ना। वीडियो को कहीं भी स्किप करके नहीं देखना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर एग्री करना है, यहाँ पर मैनुअली वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, यहाँ पर वाईफाई वाला ऑप्शन में आ जाना है। अब यहाँ पर करना क्या है, बहुत ही आसान तरीका आपको बता रहे हैं, ठीक है ना। एड नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, आपको एड नेटवर्क में सेलेक्ट करना है। कुछ इस तरह से एगो ऑप्शन आपको खुल के आ जाएगा, देखने को मिल जाएगा।
अब यहाँ पर आपको कुछ भी करना नहीं है, सिंपल तरीके से एक सेटिंग्स का यहाँ पर लोगो मिलेगा, सेटिंग्स का लोगो मिलेगा, सेलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट करते हैं कुछ इस तरह से सेटिंग्स आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर छोटा छोटा दो से तीन सेटिंग्स करना है, ठीक है। प्लस वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, यहाँ पर प्लस का एक ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। चलिए सेलेक्ट किए, जैसे आप सेलेक्ट करते हैं कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलेगा, दो ऑप्शन, ठीक है ना, आंसर वन आंसर टू, दो ऑप्शन मिलेगा। अब पहला वाला कोई भी सैमसंग का अगर स्मार्टफोन है, हो सकता है कि आपके पास एंड्रॉइड वर्जन इलेवन हो, ट्वेल्व हो, थर्टीन हो या फोर्टीन हो, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। आंसर वन में आपको टाइप करना है Samsung F R P bypass, ये आपको टाइप करना है, ध्यान देना इसी को टाइप करना है, आपको कहीं गलती नहीं करना है, ठीक है ना। सेम टू सेम आपको फॉलो करना है, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पर Samsung F R P bypass, ये आंसर वन में आप टाइप कर दिए। आंसर टू के लिए एक कोड बता रहा है जो हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड है, इस कोड को आपको सिमिलर से टाइप करना है आंसर टू में, ठीक है ना। चलिए टाइप कीजिए, आंसर टू में आपको जो कोड बता रहा है ध्यान से इस कोड को आपको टाइप करना है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर टाइप कर दिए, देख सकते हैं, और वीडियो को कहीं भी स्किप करके नहीं देखना है, ठीक है। आंसर वन में आपको टाइप करना है Samsung F R P bypass, answer two में इस कोड को टाइप करना है और यहाँ पर ऐड करना है। ऐड कर दिए, उसके बाद यहाँ पर देखिए डिलीट का भी ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको डिलीट नहीं करना है, ठीक है। उसके बाद आपको बैक आना है। अब यहाँ देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा मोड का, ठीक है ना, तो मोड वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। अब जैसे सेलेक्ट करते हैं मोड टाइप ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन मिलेगा, तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, एक दो तीन, तो यहाँ पर तीन चार ऑप्शन मिलेगा। इस सारा ऑप्शन को आपको ऑफ कर देना है, ध्यान देना है किसी भी ऑप्शन को ऑन नहीं रखना है, सारा ऑप्शन को ऑफ करना है, ठीक है ना। सारा ऑप्शन ऑफ कर दिए, आप सबसे नीचे जाना है और यहाँ पर मिलेगा option reset detail settings, reset to detail settings. अब यहाँ पर आपको जितना भी ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर पहला ऑप्शन रीसेट करना है, दूसरा ऑप्शन को इरेज का ऑप्शन मिलेगा, इरेज करना है। अगर आपके पास एक ऑप्शन, दो ऑप्शन, तीन ऑप्शन, जितना भी ऑप्शन मिल रहा है सारा ऑप्शन को रीसेट एंड क्लियर कर देना है, ठीक है ना। रीसेट एंड इरेज करना है सारा ऑप्शन को, एक ऑप्शन मिल रहा है या दो ऑप्शन मिल रहा है, सारा ऑप्शन को रीसेट कर देना है, ठीक है। उसके बाद रीसेट हो गया, कंप्लीट हो गया। आप जैसे आप बैक आते हैं ना, पूरी तरह से आपका स्मार्टफोन फुल फॉर्मेट हो जाएगा पूरी तरह से, घर बैठे फ्री में बिना कंप्यूटर का, इसमें यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। अब यहाँ पर स्किप करना ऑप्शन मिलेगा, स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद don't not copy का ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना है, वन मिनट आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर don't not copy का जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर गूगल सर्विस आ गया, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ टाइम वेट करना है, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, स्किप करके नेक्स्ट नेक्स्ट करके चलना है। कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, आप घर बैठे ही फ्री में हंड्रेड परसेंट अनलॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो को कंप्लीट देखना है, आपको कहीं भी स्किप नहीं करना है। फिर भी अगर आपका स्मार्टफोन का जो एफ आर पी लॉक है, कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, अगर आपका एफ आर पी अनलॉक नहीं हो रहा है तो इसी वीडियो के नीचे में आपको कमेंट करके बताना है और आपको बताएंगे कैसे आपका स्मार्टफोन को फ्री फ्री में अनलॉक करना है घर बैठे बिना कंप्यूटर का। आपका जो भी प्रॉब्लम है वो भी आपको कमेंट कर में कमेंट में बताना है। नेक्स्ट वीडियो हम लोग उसी टॉपिक में जरूर बनाएंगे। चलिए यहाँ पर आपको येस कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से हम लोग का यहाँ पर एफ आर पी अनलॉक हो चुका है। अब यहाँ पर मॉडल नंबर की बात करें या एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो यहाँ पर चलिए आपको कंफर्म करा रहे हैं। सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फोन में जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं मॉडल नंबर की बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी एफ तेरह है।
और एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो यहाँ पर एंड्रॉइड वर्जन हम लोग का 14 है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एंड्रॉइड वर्जन हम लोग का 14 है। चलिए आज आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक।